आज भारत फिर से दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ रही अर्थेववस्ता बना है, तो इसका बहुत बड़ा स्रे हमारे स्रमिकों को ही जाता है। साथियों, देश के हर स्रमिक को सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाने के लिए किस तरह काम हो रहा है, उसका एक उधारन इस्रम पॉर्टल भी है। ये पॉर्टल पिछले साल सुरू किया गया था, ताकि असंगटित छेत्र के समिकों के लिए आधार से जुड़ा नेशनल डेटाबेस बन सके। मुझे खुशी है कि इस एक साल में ही इस पॉर्टल से चार सो अलग-अलग शेत्रों में काम करने वाले करीब 28 करोड समिक जुड़ चुके हैं। विशेस रुप से इसका लाब कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को, प्रवासी मद्दुरों को और डोमेस्टीक वर्कर्स को मिल रहा है। अब इन लोगों को भी यूनिवर्सल एकाउंट नंबर जैसी सुविधाओं का लाब मिल रहा है। स्रमीकों में रोजगार के अवसर भणाने के लिए इस्रम पोर्टल को नेशनल केरियर सर्वीश असीम पोर्टल और उद्योग पोर्टल से उद्यम पोर्टल से उससे भी जोड़ा जा रहा है। इस कांफरंस में उपस्तित आप सभी से मेरा आगर हैं कि नेशनल पोर्टल के इंटिग्रेशन के साथ साथ हम स्टेट पोर्टल को भी साथ में इंटिग्रेट करने पर जरूर काम करें। इससे देश के सभी स्रमिकों के लिए नए आउसर खुलेंगे। सभी राज्यों को देशकरी स्रम सकती और प्रभावी लाब मिलेगा। साथियों आप सभी भली भाती जानते हैं कि हमारे देश में ऐसे कितने लेवर कानून रहे हैं जो अंग्रेजों के समझ से चले आ रहे हैं। बीते आठ वर्षों बें हमने देश में गुलामी के दौर के और गुलामी की मानसिक्ता वाले कानूनों को खत्म करने का बिड़ा उठाया है। देश अब ऐसे लेवर कानूनों को बदल रहा है। रिफॉर्म कर रहा है। उन्हें सरल बना रहा है। इसी सोच से 29 लेवर कानूनों को चार सरल लेवर कोर्ट में बढ़ला गया है। झाले कानूनों को बढ़ला गया है।